स्टूडेंट्स, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे TRIGONOMETRY। देखो, ये TRIGONOMETRY इसलिए स्टार्ट कर रहे हैं कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनके यहाँ सबसे पहले TRIGONOMETRY ही पढ़ाई गई है, ठीक है। तो उनका जो स्कूल का सिलेबस आगे निकल चुका है और वो परेशान हो रहे हैं कि हमारा TRIGONOMETRY छूट गया और हम क्या करें, लेक्चर पहले करें कि हम स्कूल का पहले ओके करें। इसीलिए मैंने TRIGONOMETRY पहले चूज़ कर लिया कि आपका लगे हाथ ये निकल जाए, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ सीरियस होकर आपको TRIGONOMETRY पढ़नी है। मैं आपको इसको बहुत ही डिटेल में बताने वाला हूँ, हर चीज़ इससे जुड़ी हम लोग करेंगे, ठीक है। और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस बनाना होगा, काफ़ी वेटेज वाला चैप्टर है ये, ठीक है। तो इसमें एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस चाहिए हमें। आ, अगर इसमें अगर देखें एक हिसाब से तो काफ़ी अच्छा नंबर हमें बोर्ड में मिल जाता है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। तो जो हमारी त्रिकोणमिति है, ठीक है, कुछ बच्चे हैं जो हिंदी मीडियम से हैं तो उनके लिए थोड़ा सा यूज़ कर रहा हूँ। तो ये हमारी त्रिकोणमिति जो है, TRIGONOMETRY है, वो बेसिकली इसमें क्या होता है, इसका मतलब है TRIGONOMETRY। ट्री मतलब होता है थ्री, ठीक है, और मेट्री मतलब होता है मेजरमेंट। तो यानी कि थ्री मेजरमेंट हम लोग करते हैं इसमें, थ्री साइड्स का मेजरमेंट करेंगे। तो ये आप देख रहे होंगे कुछ आपको ट्रायंगल जैसा दिख रहा है यहाँ पे। तो इसमें ये जो बिल्डिंग है, ठीक है, ये हमारी क्या होती है, परपेंडिकुलर, ठीक है, नीचे होता है बेस और होती है हाइपोटेनस। तो ये तीन साइड होते हैं और इसमें एंगल आता है, ठीक है। तो यही मेजरमेंट जो होता है, साइड्स का मेजरमेंट, वही हमारा होता है TRIGONOMETRY। तो सारी कहानी इन्हीं की होती है, बट इसके अलावा हम लोग और कुछ चीज़ें सीखेंगे, कुछ टर्म सीखेंगे, और जैसे साइन, कॉस, टैन, इन सब के बारे में। तो आपको बिल्कुल आराम से इसको पढ़ना है, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं, अच्छे अच्छे से हर चीज़ को समझना है, ठीक है। और बाकी हम हर चीज़ को समझेंगे, ट्रिक से भी समझेंगे, डिटेल में भी जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ हमें ये जानना होगा कि जो साइन है, कोसाइन है, टेंजेंट है, ठीक है, कॉसिकेंट है, सीकेंट है, या फिर को टेंजेंट है, ये सारी चीज़ें हमें जानना होगा कि हैं क्या। तो आपको इनमें अभी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, पहले इनके फार्मूले समझ लेना है और फार्मूले को आगे बढ़ा करके हम लोग क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है, तो ज़्यादा मज़ा आएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे बेसिक से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम लोग समझेंगे ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज़, ठीक है। तो जो ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज़ होते हैं वो टोटली छः टाइप के हैं, इन्हीं को खूब ढंग से समझना है, ठीक। तो टोटली साइन हो गया, दूसरा कॉस हो गया, तीसरा टेन हो गया, ठीक है। बाकी इनके उल्टा, ये जो ये तीन होते हैं, इन तीनों के उल्टे भी होते हैं, ठीक है। मतलब साइन का जो होता है उल्टा वो होता है कॉसेक, ठीक है, कॉस का होता है सेक, टेन का होता है कॉट। मतलब कि अगर आपने ये तीन पढ़ लिए तो तीन आपको बिल्कुल आराम से आ जाएंगे, ठीक है। तीन समझना है अच्छे से इन्हीं तीन को, ठीक, यानी कि एस, सी और टी, साइन, कॉस और टेन। और इनका उल्टा क्या होता है, सी एस सी, यानी कि कॉसेक, सेक और कॉट। तो हमें बेसिकली पहले तीन समझना है।
इनके फार्मूले क्या होते हैं और इनके साथ जो एंगल जुड़ा होता है वो क्या होता है। तो देखो, तो सबसे पहली चीज़ हमें समझना होगा कि इसमें ट्रायंगल कैसा होता है। जो ट्रायंगल होता है, सबसे पहली चीज़ आप ध्यान देना, वो ट्रायंगल कैसा होना चाहिए, राइट एंगल ट्रायंगल। ओके, अगर ये ट्रायंगल हमारा ए बी और सी है, और तो ये हमारा क्या होता है, बेस, ये होता है परपेंडिकुलर, ये होता है हाइपोटेनिस, और ये 90 डिग्री होना चाहिए, मीन्स राइट एंगल ट्रायंगल। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे कि ये बेस है और ये परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेनिस। ठीक, इसी से हमारा सारा केस तैयार होगा। ठीक है, अब यहाँ कोई भी एंगल हो सकता है। और एक ख़ास बात समझना है आपको, जो एंगल हमने बनाया है ये थीटा, इस थीटा के सामने वाली जो साइड होगी वही परपेंडिकुलर होगी। ठीक, अगर मैं एक ट्रायंगल यहाँ रेडी करूँ, ठीक है, ये अगर ट्रायंगल ए बी सी हो, ठीक, और ये 90 तो हो गई, अगर ये थीटा मैंने यहाँ लगा दिया, ध्यान से देखिए इस चीज़ को, तो इस बार परपेंडिकुलर कौन सी हो जाएगी, ये वाली हो जाएगी, ये वाली साइड परपेंडिकुलर हो जाएगी, और ये हो जाएगा आपका बेस, और ये होगा हाइपोटेनिस। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे चेंजिंग हुई है, तो थीटा के सामने वाला क्या होगा आपका, परपेंडिकुलर होगा। सबसे खास चीज़ आपको ये ध्यान देना है। ठीक है, तीनों साइड आपको समझ में आ गई है। अब हम लोग बढ़ते हैं साइन की तरफ। हाँ, तो सबसे पहले हमें खास जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो समझने हैं वो तीन है, साइन, कॉस और टैन। ठीक है, आपका ट्रायंगल आपके सामने दिख रहा है और इसमें क्या है, ये हम ए मान लेते हैं, ये बी है, ये सी है, और ये राइट एंगल होना ही चाहिए। अब अगर ये एंगल थीटा है तो इसके सामने वाला यानी कि ये परपेंडिकुलर होगा और ये आपका बेस होगा, और बड़ी वाली साइड जो होती है वो हमेशा हाइपोटेनिस होगी, इस बात को ध्यान रखना। अब देखिए फॉर्मूला बनाते कैसे हैं, देखो जैसे ये साइन है और ये कॉस है और ये टैन है, इतना ध्यान रखना आप लोग, ये इसी सीरीज़ में एस सी टी के सीरीज़ में याद रखिएगा। इसका जो फॉर्मूला बनेगा वो हम लिख सकते हैं पंडित बद्री प्रसाद, ठीक है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक, ऐसे आप लोग याद करिएगा। कोई बहुत सारे ट्रिक्स होते हैं इसको याद करने की, बट ये ध्यान रखिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब देखिए ये साइन है, साइन के लिए आपको सामने दिख रहा है P by H means perpendicular by hypotenuse. ये वाला है कॉस, कॉस के लिए क्या दिख रहा है, बी बाई एच यानी बेस बाई हाइपोटेनिस। ये रहा टेन, टेन के नीचे क्या दिख रहा है, पी बाई पी यानी कि परपेंडिकुलर बाई बेस। तो ये फॉर्मूला तीनों रेडी हो गया। इसी का जस्ट अपोजिट अगर हम कर दें, ठीक है, तो आपको जो मैंने पहले बताया था उन्हीं का जस्ट अपोजिट कर दो, मतलब ये चीज़ें पलट जाएंगी। और अच्छे समझने के लिए जैसे हमने बताया था एस सी टी यानी कि पी बी पी, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला हो गया। और बाकी साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक, हमें पता है, पीछे हमने बताया। कॉस का उल्टा क्या होता है, सेक, ठीक, और टेन का उल्टा क्या होता है, कॉट। अगर इनके फॉर्मूले आते हैं तो आप क्या लिखेंगे, इन्हीं को पलट के। आपने एक याद कर लिया है, साइन का अगर आपको याद है तो आप जानते हो साइन किसका उल्टा होता है, कॉसेक का। तो ठीक है, तो कॉसेक का उल्टा क्या हो जाएगा, एच बाई पी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ आप देख पा रहे होंगे ये पी बाई एच से एच बाई पी हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। ऐसे ही कॉस का सेक होता है तो ये क्या हो जाएगा, एच बाई बी।
ठीक है। ऐसे कॉट का कितना हो जाएगा, बी बाई पी, ठीक है। ये चीज़ें ध्यान रखनी, मतलब हमें इससे नहीं मतलब है, हमें ये याद रखना है। अगर हमें ये वाला फार्मूला याद है तो बाकी इसको हम पलट सकते हैं। और ये फार्मूला याद करने की ज़रूरत क्यों है, देखिए सपोज that आपके पास एक ट्रायंगल है, ठीक है, यहाँ थीटा है, यह है थ्री और यह है फोर और यह है फाइव, ओके, ये एक ट्रायंगल है। अब इस ट्रायंगल में पूछा गया कि सारे ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशंस लिखो, सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज लिखो, यानी छः ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं, तो आपको सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज लिखने होंगे। तो आप कैसे लिखोगे, तो सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक जो रेशियो होंगे वो आपके क्या होंगे बेसिकली, सबसे पहले साइन होगा, तो साइन का फार्मूला हमें पता होना चाहिए। देखिए थीटा यहाँ पे इसी के अकॉर्डिंग लगेगा, अगर यहाँ थीटा है तो आप यहाँ थीटा रखोगे, अगर यहाँ फाई है तो आप फाई रखोगे, ठीक है, जो हो वो रखेंगे, ठीक। अब साइन का फार्मूला पता होना चाहिए, तो हम जानते हैं अगर हम तीन का निकाल लेंगे तो हम लिखेंगे पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ये फार्मूला लगाएंगे। और साइन का हम देखेंगे पी बाई एच है, मतलब कि पी कितना है फोर, एच है फाइव, तो हम लिखेंगे पी बाई एच, यानी कि आंसर हमारा आया फोर बाई फाइव। पहला आ गया, दूसरा ऑटोमेटिकली आ जाएगा क्योंकि कॉसेक क्या होता है, इसी का उल्टा होता है, तो क्या लिख देंगे इसको सीधा एच बाई पी, मतलब सीधा फाइव बाई फोर लिख पाओगे। इसीलिए हमें एक दूसरे का अपोजिट भी पता होना चाहिए, ताकि साइन का कॉसेक पता हो तो एक का आंसर अगर हमें मालूम है तो दूसरा हम पलट देंगे, ठीक है। ऐसे ही कॉस का आप देखोगे कि आप कॉस का देखोगे, कॉस का फॉर्मूला यहाँ से दिख रहा है बी बाई एच, मतलब कि बेस अपॉन हाइपोटेनिस, यानी फाइव बाई थ्री हो गया, ठीक। अब सेक इसका उल्टा होता है, सेक इसका उल्टा होता है तो सेक ऑटोमेटिकली निकल आएगा, कितना हो जाएगा थ्री बाई फाइव। तो वही चीज़ है कि आपको ध्यान रखना होगा। ऐसे ही आप निकाल सकते हो, अगर आप तीन का निकाल पाओगे तो बाकी तीन का उल्टा कर दोगे तो टोटल कितने हो गए छः। तो छः ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं और हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि ये मेन फार्मूला था छः ट्रिग्नोमेट्रिक यानी जो सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं उनको निकालने के लिए। चलिए ये क्वेश्चन समझते हैं। और जैसे हमने एक, एक एग्जांपल समझाना चाहा आपको, example number first, suppose that कि एक क्वेश्चन दे रखा है, if tan A equals to, ये, ये शायद आपका एग्जाम्पल फर्स्ट है, ठीक है, आपके बुक में भी ये दे रखा है फोर बाई थ्री, तो बाकी के यानी कि बाकी के जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं वो बताने हैं। Find five other trigonometric ratios, ठीक है। तो हम कैसे निकालेंगे, सबसे पहला काम कि आप पहचानिए इस चीज़ को कि ये दिया क्या हुआ है, ठीक। तो ये दे रखा है टेन, ठीक है। अब यहाँ से हमें टेन के बारे में सारी बात पता होनी चाहिए। तो टेन है फोर बाई थ्री, तो हमें टेन का फार्मूला ढूंढना पड़ेगा। तो हम जाएंगे एस सी टी में, जो कि पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले है, ठीक है।
तो हम देख रहे हैं टेन का कहाँ है, लास्ट वाला, यानी पी बाई बी है। तो हम यहाँ देख पा रहे हैं ये हो गया पी बाई बी, मतलब कि परपेंडिकुलर हमारा फोर है, ठीक है, और बेस हमारा थ्री है, ठीक। तो आप एक ट्रायंगल रेडी करोगे, बिना ट्रायंगल के आप बाकी के ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज फार्मूले से ही निकाल पाओगे। तो अभी आप फार्मूला नहीं जानते तो अभी आपको ये क्या करना पड़ेगा, आपको ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। तो आप देखेंगे परपेंडिकुलर कितना है, फोर है, ठीक है, बेस कितना है, थ्री है, हाइपोटेनस कितना होगा, आप पाइथागोरस जानते हैं तो आप लगा देंगे तो आपका ये निकल आएगा। अब ये चीज़ ध्यान दीजिए, यहाँ पे इन्होंने बोला है टेन ए मीन्स परपेंडिकुलर हमारा कौन सा होगा, ये वाला, यानी कि इसको ए लेना पड़ेगा, इसके सामने वाला ही परपेंडिकुलर है, ठीक, तो ए बी सी हो जाएगा। अब बाकी के आप फॉर्मूले पे फटाफट रख देंगे, ठीक है। अब साइन निकालना होगा तो आप साइन के लिए क्या करेंगे, साइन के लिए सीधा फॉर्मूला लगाएंगे, साइन ए, ठीक है, कितना हो जाएगा, पी बाई एच, मीन्स हमारा पी कितना है, फोर है, एच हमारा फाइव है, मतलब ये आ गया फोर बाई फाइव, ठीक। और कॉसेक इसका उल्टा होता है, ये आपके माइंड में हमेशा बना होना चाहिए, ठीक है, उल्टा सीधा, तो ये फाइव बाई फोर हो गया, ठीक। देखिए टेन का यहाँ हमें पहले ही पता है, और टेन का उल्टा क्या होता है, कॉट होता है, तो हम कॉट तो यही निकाल सकते थे, तो कॉट ए क्या हो जाएगा, उसको पलट देंगे, थ्री बाई फोर हो गया, ठीक। अब बचा कौन सा, यानी कि कॉट निकल आया, टेन निकल आया दो, एक साइन निकल आया कॉसेक तीन, बाकी बचे दो, यानी कि कॉस वाला, तो कॉस का फार्मूला लिख लीजिए। कॉस का फार्मूला क्या है, बी बाई एच, तो बी हमारा कितना है, बेस यहाँ देखिए थ्री है, एच फाइव है, मीन्स थ्री बाई फाइव। और सेक इसका उल्टा होता है, तो सेक के लिए आप क्या कर दोगे, इसको पलट दोगे, यानी फाइव बाई थ्री। तो आप सारी बात समझ गए कि हमको उसका उल्टा भी याद रखना है और हमें सीधा उसका फार्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली आप क्या करेंगे, पहले एस सी टी का फार्मूला, यानी कि साइन, कॉस और टैन, इसको पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले के नाम से याद रखेंगे, ठीक है। या आप कोई भी ट्रिक बना सकते हो, कोई स्पेसिफिक ट्रिक नहीं है जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। उसके बाद में आप दूसरा इनका उल्टा आपको पता होना चाहिए कि साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक, ठीक है। आपको कॉस का उल्टा पता होना चाहिए, सेक होता है। आपको टैन का पता होना चाहिए, कॉट होता है। ये चीज़ आपको एकदम से एकदम से रट्टा मार के रखनी है। उल्टा का मतलब क्या होता है ये अब समझिए सबसे पहले, मतलब कि हम लिख सकते हैं इसको, जैसे ये साइन थीटा अगर हो तो इसको हम लोग वन बाई कॉसेक लिख सकते हैं, ठीक है। अगर वैल्यू के फॉर्म में देखें तो अगर हमें साइन थीटा की वैल्यू पता है फोर बाई फाइव, तो हम लोग कॉसेक थीटा की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, फाइव बाई फोर, यही होता है उल्टा, ठीक है। तो बात क्लियर हो गई। ऐसे अगर हमें कॉस की वैल्यू पता हो वन बाई टू, ठीक, तो हम सेक लिख सकते हैं क्या, टू बाई वन, यानी कि टू, ठीक। तो आप समझ गए होंगे कि ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब सारी बात आगे बढ़ेगी तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम होना स्टार्ट होगी अगर आप ध्यान नहीं दोगे। तो आप क्या करें कि हर चीज़ को एक टाइमिंग के हिसाब से लगाते चलें ताकि आगे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो।
तो आज हम लोगों ने जो पढ़ा है उसके अकॉर्डिंग एक्सरसाइज फर्स्ट में थोड़े बहुत क्वेश्चन कर पाएंगे। हम थोड़ा सा हिंट कर दे रहे हैं, आप लोग प्लीज़ एक्सरसाइज को करिए और अगर कोई क्वेश्चन फंस जाता है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। चलो मैं हिंट कर दे रहा हूँ। देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपको क्या करना है कि एक ट्रायंगल आपको दे रखा है, मैं इसको थोड़ा जूम कर लूँ ताकि आप लोगों को और क्लियर दिखे, ठीक है। तो ये जैसे पहला क्वेश्चन है आपका, इसमें बोला है ट्रायंगल ए बी सी है, right angle triangle at B, मतलब कि एक ट्रायंगल बनाओ ऐसा कि राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री किस पे होनी चाहिए, बी पे होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन को समझने की कोशिश करें आप लोग, ठीक है। तो ये ए बी सी हो गया। अब इसमें A B twenty four centimetre है, आपको ए बी क्या दिखाना है, twenty four centimetre. B C seven centimetre है, ये सेवन सेंटीमीटर बी सी हो गया। तो आपको ए सी पता करना है सबसे पहली चीज़, तो पाइथागोरस आप लगा लेंगे, पाइथागोरस आपको पता ही है, ठीक है। क्या होता है, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर और उसका रूट, आसानी से हाइपोटेनिस निकल आती है। तो ऐसे ही आपको ट्वेंटी फोर का स्क्वायर और सेवन का स्क्वायर आप करोगे और सॉल्व कर लोगे तो आपको हाइपोटेनिस पता चल जाएगी। क्लियर। अब हाइपोटेनिस पता करने के बाद आपको साइन ए पूछा है पहले, फिर कॉस ए पूछा है, बिल्कुल सिंपल सा है। आपको ट्रायंगल दिखा, अब आप देखिए कि ए कहाँ पे है, आप ये चीज़ को ध्यान दीजिए, ए है, ये बी है और ये सी है। तो आप देखेंगे ए के सामने वाला परपेंडिकुलर होगा, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। तो आप साइन निकालोगे, ठीक है, साइन ए निकालोगे तो आपका परपेंडिकुलर ये वाला पार्ट होगा, मतलब कि बी सी एंड और हाइपोटेनिस आपका ये वाला पार्ट तो है ये ए सी, तो आपका साइन निकल आएगा। ऐसे ही कॉस ए भी आपका फार्मूला निकल आएगा। लेकिन देखिए नीचे सी लिखा हुआ है, अब सी वाले केस में थोड़ा सतर्क हो जाइए आप लोग कि करना क्या होगा, कि जैसे है आपका ट्रायंगल वही, बट उन्होंने सी बोल दिया, इस चीज़ को ध्यान देना है थोड़ा। ये ए था और ये बी है और ये हो गया सी। अब इस बार आप ध्यान दीजिएगा कि ये जो सी है इसके सामने वाला ही परपेंडिकुलर होगा, ठीक है, और ये होगा बेस, और हाइपोटेनस जो बड़ी वाली साइड हो तो होती ही है। मतलब यही चीज़ हमें ध्यान देनी है कि इसमें सी कहा गया है और उसमें ए कहा गया है। तो ए जब कहा गया था तो ए में हमारा ये वाला परपेंडिकुलर था, ठीक है, और जब सी कहा गया तो हमारा नीचे वाला ये परपेंडिकुलर बन चुका है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे और आराम से आप फार्मूला पंडित बद्री प्रसाद लगा सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में हिंट कर दे रहा हूँ। ओके, तो हम लोग सेकंड क्वेश्चन देखते हैं ध्यान से। देखिए यहाँ पे tan P minus cot R पूछा गया है, एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, हमको पता ही है। लेकिन इस क्वेश्चन में करना क्या है, हमारा फिगर 8.13 मतलब ये वाला फिगर सामने दिख रहा है, यही है। तो इसमें देखिए पता क्या क्या है, इसमें आपको साफ साफ दिख रहा है कि परपेंडिकुलर आपको यहाँ पे दिख रहा है, पर अभी इसको हम परपेंडिकुलर नहीं कह सकते। अभी हमें ये साइड पता है, ये साइड पता है, लेकिन अगर नॉर्मली देखा जाए, अभी इसको क्वेश्चन को अगर ना लिया जाए तो यहाँ परपेंडिकुलर यही है, ठीक है, और हाइपोटेनस ये है। तो अगर पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे तो आपका ये बेस कितना आएगा, पाँच आएगा, फाइव आ जाएगा, ठीक है। पाइथागोरस आप लोग लगा लीजिएगा। ओके, तो देखिए अब आगे क्या करना है, आपको निकालना है टेन पी। तो सबसे पहले आप टेन पी का फॉर्मूला लिखें, ठीक है। टेन पी है क्या एक्चुअली में, तो आप जानते हैं एस सी टी यानी साइन कॉस टेन में आपने पढ़ा है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लास्ट वाला है पी बाई बी, यही टेन है, तो क्या लिखोगे, पी बाई बी।
ओके, तो अब देखिए टेन पी बोला है वहाँ पे, ध्यान दीजिए, और यहाँ पे ऊपर क्या है, पी मतलब परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर है कौन सा, ये बोला है पी, आपको दिख रहा होगा ये पी, तो इसके सामने वाला परपेंडिकुलर होगा, मीन्स कौन सा, ये वाला फाइव होगा परपेंडिकुलर, ठीक है। तो आपको दिख गया फाइव परपेंडिकुलर है और बेस आपको थर्टीन मिलेगा क्योंकि बड़ी वाली साइड तो हाइपोटेनिस होती ही है। तो आपका ये फाइव बाई ट्वेल्व आ गया टेन पी, ठीक है। ओके, अब आपको कॉट आर निकालना है, ठीक है। कॉट आर अलग से निकालोगे आप, तो कॉट आर उसका फार्मूला लगाओगे, उसकी टेन का उल्टा होता है, मतलब कि बी बाई पी हो जाएगा। अब कॉट आर पूछा है तो आर पे ध्यान देना है आपको, ठीक है। आर देखिए कहाँ है, आर यहाँ पे है, ठीक है। तो इस केस में आर यहाँ है, मीन्स इसके सामने वाला परपेंडिकुलर होगा, तो इस केस में बारह परपेंडिकुलर यानी कि ये परपेंडिकुलर हो जाएगा और बेस आपका पाँच ही रहेगा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, देख रहे हैं आप, बेस आपका कितना है फाइव और परपेंडिकुलर ट्वेल्व, यानी दोनों वैल्यू सेम है, मतलब कि आपको फाइव बाई ट्वेल्व में से फाइव बाई ट्वेल्व माइनस करना है इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो आंसर कितना आएगा इसका, ज़ीरो, ठीक है। मैं सिर्फ हिंट कर रहा हूँ, उसको सॉल्व नहीं कर रहा। सॉल्व करने का अलग अगर स्टूडेंट हमसे पूछेगा, कोई प्रॉब्लम होगी तो उसको मैं अलग से लेक्चर बना के दे दूंगा, पूरा एक्सरसाइज सॉल्व करा के, ठीक है। बट अभी आप लोग खुद से करें तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। आप, आपका I Q level बढ़ने लगता है अगर आप खुद से करते हो, ठीक है। हर चीज़ अगर सॉल्व करा के दे दी जाएगी तो आप थोड़े से धीमे पड़ जाओगे, है ना। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, if sine A three by four है तो calculate cos A tan A हमें बताना है। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। पहले आपको ट्रायंगल रेडी करना है, सॉरी ट्रायंगल रेडी कर देनी है। ट्रायंगल आप यहाँ से कैसे रेडी करोगे, सबसे पहले आप जानते हो कि साइन का फॉर्मूला होता है पी बाई एच, ठीक है, पंडित बद्री प्रसाद से, और पी आपको थ्री दिख रहा है, तो आप क्या काम करें कि इसको ए, इसको बी और इसको सी मान लेते हैं, ठीक है। तो इसके सामने वाला परपेंडिकुलर हम मान लेते हैं, तो ये थ्री हो गया, बड़ी वाली साइड हाइपोटेनिस, ये बेस हो गया, ठीक। अब हमें हाइपोटेनिस नहीं पता तो पाइथागोरस लगा के हम हाइपोटेनिस पहले पता कर लेंगे। अब हमें कॉस ए और टेन ए निकालना बिल्कुल आसान है, आप लगा दीजिए वही एस सी टी वाला फार्मूला और पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले आप लगा लीजिए, आराम से आपका ये आंसर आ जाएगा। तो आप समझ पा रहे होंगे कि ऐसे सारे क्वेश्चन करते जाने हैं, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में आपको एक छोटा सा काम करना है कि पहले इस फिफ्टीन को उधर भेजना है, मतलब को कॉट आपको लिखना पड़ेगा एट बाई फिफ्टीन, ठीक है। फिर आपको ट्रायंगल बनाना है, कॉट का फार्मूला लगाना है जो कि बी बाई पी होगा, ठीक है, क्योंकि कॉट होता है टेन का उल्टा, ठीक, और टेन होता है पी बाई बी, तो ये उसका उल्टा हो गया बी बाई पी। और आप इस ट्रायंगल में फिट कर दीजिए और यहाँ पे लगाइए फिर से पाइथागोरस थ्योरम और सेक ए और जो है साइन ए निकाल सकते हैं, ठीक। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है, आपको एक ट्रायंगल बनाना है, बाकी छः छः ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकालना है। आपको मैंने छः के छः ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में बता रखा है कि कैसे निकालना है। ट्रायंगल रेडी कीजिए और बाकी निकाल लीजिए, ठीक है।
तो ऐसे ही आप सारा करिए और कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में और हम लोग आगे बढ़ाएंगे। अभी मैं अपने कॉन्सेप्ट पे हूँ, बाकी मैं नेक्स्ट लेक्चर में कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हुए हम लोग पहुँच जाएंगे सेकंड एक्सरसाइज पे। आप लोग एक्सरसाइज कर लीजिएगा, बाकी मैं नेक्स्ट, जब नेक्स्ट लेक्चर लूँगा तो उसमें मैं पर्सनली इस एक्सरसाइज को एक एक क्वेश्चन सॉल्व करा दूंगा। Okay students.